तो मैंने फाइनली jio AirFiber का इंस्टॉलेशन करवा लिया है और आज की इस वीडियो में मैं बहुत सारी जानकारी आपके साथ शेयर करूंगा, लाइक इंस्टॉलेशन कैसे होता है, कितने प्राइस आपको देने पड़ते हैं, Plans कौन-कौन से आपको मिलते हैं, क्या आप टीवी देख सकते हो या फिर नहीं, जो आपको वर्ल्ड कप मिल रहा है देखने को वो टीवी पे चलेगा, स्मार्टफोन पे चलेगा या फिर नहीं, साथ ही साथ क्या है इसके hidden terms and condition and Jio fibre से ये किस तरीके से अलग है। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन केवल एक ही वीडियो में मिल जाएगा, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना। 5000 लाइक टारगेट I hope आप पार करा दोगे और चैनल पे नहीं होंगे सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों कि मुझे कितने पैसे देने पड़े, क्योंकि ये सवाल ना आप में से काफी लोग कमेंट में पूछने वाले हो, तो मैं आपको स्टार्ट में ही बता देता हूं। मैंने अपने स्मार्टफोन पर चेक कर लिया दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मुझे पेमेंट करना पड़ा है five thousand two hundred and forty rupees point nine two पैसे। अब ये क्यों पे करना पड़ा है वो मैं आपको बता देता हूँ। कैलकुलेटर मैंने ओपन कर लिया है। देखो 599 का मिनिमम प्लान आपको देखने को मिलता है और छह महीने के लिए आपको रिचार्ज कराना पड़ता है, इंटू सिक्स करते हैं और 18% यहां पर से जीएसटी ऐड हो जाता है, तो टोटल निकल के आता है four thousand two hundred and forty rupees point nine two पैसे। इसके साथ साथ एक हजार रुपए आपका इंस्टॉलेशन चार्ज लग जाता है। हालांकि एक ऑफर भी है दोस्तों, जहां पर अगर आप 12 महीने का रिचार्ज एक साथ करा लोगे तो 1000 का जो इंस्टॉलेशन चार्ज है वो आपका नहीं लगेगा, वो फ्री ऑफ cost हो जाता है। बट हमने 6 महीने के लिए ही रिचार्ज कराया था, तो इसी वजह से मुझे एक हजार रुपया देना पड़ गया, क्योंकि इसी का आपको मिनिमम प्लान देखने को मिलता है। लेकिन बदले में क्या क्या मिलता है तो चलो पहले ना इसके अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, एंड then फिर इंस्टॉलेशन करेंगे, फिर प्लान के डिटेल्स और बाकी चीज भी आपको बताएंगे अच्छे से। तो सबसे पहले आपको एक आउटडोर यूनिट मिलता है जो कि कुछ इस तरीके के बॉक्स पैकिंग के अंदर आता है और एक मेन यूनिट के साथ साथ कुछ क्लैंप्स आपको दिए जाते हैं इंस्टॉलेशन के लिए। इसके साथ साथ दोस्तों एक और यूनिट आपको देखने को मिलता है जहां पर से मल्टीपल कनेक्शन दिए जा सकते हैं। तो दोनों को आप साइड बाय साइड देख सकते हैं। और जो सबसे बड़ा बॉक्स आपको देखने को मिल रहा है जियो की ब्रांडिंग के साथ, वो रिसीवर यूनिट है जो कि सिग्नल को कैप्चर करता है। और यहां पर से दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो एक आउटलेट आपको दिया जाता है वो बेसिकली इस वाले पार्ट के अंदर जाकर के इंसर्ट होता है, जहां पर से मल्टीपल कनेक्शंस दिए जा सकते हैं। और ये जो दोनों यूनिट है दोस्तों, ये छत पे आपके लगाए जाते हैं जहां पर से जो सिग्नल्स होता है उसको कैप्चर किया जाता है। और जो इंडोर यूनिट्स है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। और बाकी बॉक्स आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का आपको मिल जाता है, जियो की ब्रांडिंग की गई है एंड यहाँ पर से आप देख सकते हैं मॉडल नंबर लिखा हुआ है, बाकी with love from Jio mention किया गया है। पीछे की तरफ से बहुत सारे डिटेल्स है, लाइक वाईफाई 6 का सपोर्ट आपको मिलेगा, इनहेंस सिक्योरिटी मिल जाती है, डुअल वैन का सपोर्ट आपको मिलता है, साथ ही साथ स्ट्रीमिंग अच्छी क्वालिटी का होगा। इसकी जो आपको कवरेज मिलती है वो काफी अच्छी मिलती है, लो लेटेंसी आपको दिया जाता है एंड इनसाइड the box ये सारे पॉइंट्स आपको मिलते हैं। चलो उसको भी हम खोल करके देख लेते हैं। तो अंदर की तरफ से दोस्तों ओपन करने के बाद आप देख पाओगे कि एक लैन केबल आपको दिया गया है जो कि आउटडोर यूनिट में लगा दिया जाता है। एंड नेक्स्ट यहाँ पर से दोस्तों आप देख सकते हैं अंदर की तरफ से एक सेटअप गाइड आपको दिया जाता है, किस तरीके से आपको लगाना है वो सब चीज देख सकते हो। ये है इसका एक एडाप्टर और साथ ही साथ एक केबल भी दिया गया है, इसको हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये इंस्टॉल होता है। एंड नेक्स्ट ये है हमारा मेन राउटर जो कि आप देख सकते हैं। तो फ्रंट में ये जो लीफलेट है इसको हम हटा करके आपको दिखाते हैं, जियो की ब्रांडिंग के साथ ये आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर से एलईडी इंडिकेटर है एंड हीट के एग्जॉस्ट वेंट विथ यहाँ पर सपोर्ट दिया जाता है, तो टेबल पे इधर उधर ये सरकेगा नहीं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर पीछे की तरफ से बहुत सारे पॉइंट्स है, जो कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक रीसेट बटन दिया गया है, यहाँ पर से आप पावर इनपुट कर सकते हैं। मेन जो इंटरनेट कनेक्शन आएगा वो यहाँ पर से इंसर्ट होगा एंड बाकी के आउटपुट्स आप ले सकते हैं। यहाँ पर से यूएसबी के पॉइंट्स भी मिल जाते हैं और ये जो पॉइंट आप देख पा रहे हैं यहाँ पर से सीरियल नंबर डिटेल्स मेंशन किए गए हैं। और एक बड़ा सा आपको वॉल हैंगिंग यूनिट मिलता है जो कि आपके राउटर में कुछ इस प्रकार से अटैच हो जाता है एंड इसको आप वॉल पे भी माउंट करा सकते हैं। और एक बार मैं आपको एडेप्टर भी क्लोजली दिखा देता हूं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से लैन प्लस डीसी आउटपुट आपको मिलता है। तो बेसिकली ये जो आउटपुट केबल है, एक जो आपको मिल रहा है वो आपके राउटर में पावर इनपुट का काम करेगा एंड सेकंड जो केबल है वो एक तरीके से इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है आपके राउटर के अंदर। और जो छत से कनेक्शन आता है दोस्तों वो कैट सिक्स केबल यहाँ पर से इंसर्ट होता है पीओई पॉइंट के अंदर, एडेप्टर के अंदर, और यहीं पर से कनेक्टिविटी आपको मिल पाती है। एंड ये जो केबल है दोस्तों ये एडेप्टर के अंदर लग जाता है और ये सॉकेट के अंदर आपको कनेक्ट करना पड़ता है। तो ये जो आपको एडेप्टर मिलता है ये आउटडोर यूनिट को भी पावर प्रोवाइड कर पाता है एंड इंडोर यूनिट को भी पावर प्रोवाइड कर पाता है। इसके अलावा एक जियो का आपको आईपीएसटीबी बॉक्स भी देखने को मिल जाता है इसी सेटअप के अंदर दोस्तों, जहां पर से आप देख सकते हैं जैसे इसको आप ओपन करोगे तो आप देख पाओगे कि एक फोर के सेटअप बॉक्स आपको दिया जाता है, जहां पर से एलईडी इंडिकेशन भी है और यहां पर आप देख सकते हैं एचडीएमआई आउटपुट है और बाकी के पॉइंट्स भी आप देख सकते हैं। एडेप्टर भी कनेक्ट करने का पॉइंट आपको दिया गया है, इसको भी आप हैंग करा सकते हैं। एंड इसके अंदर दोस्तों आप देख पाओगे सिलिका जेल है, एक आपको सेटअप गाइड मिल जाता है। इसके अलावा एक एचडीएमआई का केबल मिलता है, साथ ही साथ एक एडेप्टर दिया गया है। इसके अलावा एक लैन केबल मिलता है और एक रिमोट भी दिया गया है दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं कुछ शॉर्टकट बटन्स के साथ आता है और साथ ही साथ एक बैटरी भी आपको मिल जाती है। तो आपने अनबॉक्सिंग तो देख लिया, अब बात करते हैं कि इंस्टॉलेशन कराने के लिए क्या क्या प्रोसेस करना पड़ता है। तो उसके लिए ना पहले आपको Booking करानी पड़ती है एंड Booking से भी पहले आपको ये जानना होगा कि आपके एरिया में ये अवेलेबल है या फिर नहीं। तो वेबसाइट पे आप जा करके देख सकते हैं एंड then फिर यहाँ पर से उसी लिंक के अंदर दोस्तों आप देख पाओगे कि आपको अपने कुछ बेसिक डिटेल्स एंटर करने होते हैं एंड then फिर आपको हंड्रेड रुपीज का जो अमाउंट होता है Booking अमाउंट वो आपको पे कर देना होता है एंड then फिर आपका Booking यहाँ पर से हो जाता है। और ये जो हंड्रेड रुपीज का अमाउंट आपने दिया होता है ये आपको वाउचर के फॉर्म में आपको माई जियो के ऐप में देखने को मिल जाएगा। हालांकि एक डिटेल वीडियो भी है जो कि इस वीडियो के खत्म होने के बाद आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर विजिट करके। उसके बाद होगा क्या कि आपको कॉल आएगा, टेक्नीशियन आपके घर पे आएंगे और आपको प्लान के बारे में बताएंगे। उसके बाद आप अपने आधार कार्ड को दे करके वहां पर से Booking का जो पूरा अमाउंट है वो पे कर सकते हैं। कई केसेस में Booking कराने के बाद एक दो दिन के बाद हो सकता है कि आपका इंस्टॉलेशन कराया जाए, तो वो सब चीज़ आप अपने अकॉर्डिंग देखना। मेरा तो शायद एक या दो दिन के बाद ही हो गया था। एंड then फिर दूसरे बंदे आते हैं जो कि इंस्टॉलेशन प्रोसेस पूरा करते हैं। अब यहाँ पर से हमारे छत पे वो गए, उसके बाद ये कनेक्टिविटी चेक कर रहे थे कि 5G का नेटवर्क कहाँ पर अच्छा आ रहा था और उसके अकॉर्डिंग इन्होंने पूरा सेटअप प्रोसेस यहाँ पर से किया दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर से ड्रिल ये सब करने के बाद इन्होंने हैंग किया जो मेन यहाँ पर से आउटडोर यूनिट है और उसके बाद यहाँ पर से इन्होंने पूरा जो केबल है उसको मेरे रूम तक ला करके दिया।
साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा यूनिट दिया गया था जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, वहां पर से सेवन डिफरेंट कनेक्शंस दिए जा सकते हैं। और ये जो आप देख पा रहे हो दोस्तों, अंदर की तरफ से मैं खोल करके आपको दिखा रहा हूं, तो यहीं पर से 6-7 अलग अलग पॉइंट्स आपको मिलते हैं जहां पर से टोटल 7 कनेक्शंस हो सकते हैं, जिसमें से एक कनेक्शन मैंने ले लिया। तो मेरे बिल्डिंग में अगर और 6 लोग लेना चाहेंगे तो वो इसी पॉइंट से ले सकते हैं। तो आउटडोर यूनिट का जब पूरा सेटअप हो जाता है, उसके बाद इंडोर यूनिट के अंदर दोस्तों जो मैंने आपको एडेप्टर दिखाया था, उसके अंदर जो ऊपर से केबल आया था पहले पीओई पॉइंट के अंदर जाता है, एंड जो यहाँ पर से जो आपको डीसी आउटपुट पॉइंट है वो भी आपके राउटर के अंदर लग जाएगा, और साथ ही साथ जो इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको दिया जाएगा वो भी यहाँ पर से लगा दिया जाएगा। एंड एक चीज मैं बताना चाहूंगा, जो छत पे मैंने आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस दिखाया वो केवल एक बार होता है, क्योंकि वहां से सात अलग अलग कनेक्शंस दिए जा सकते हैं। एंड लेट सपोज वो सातों कनेक्शन हो चुका है पहले से फुल, तो फिर अलग से आउटडोर यूनिट का इंस्टॉलेशन होगा। I hope आप समझ गए होंगे, बट अगर आपके मन में कोई डाउट है कमेंट करके आप हमसे पूछ लेना। खैर ये सारा चीज होने में दोस्तों आराम से आपका 2-3 घंटा लग जाएगा, तो आपको टाइम अच्छे से लेकर के चलना होगा। तो इसके अंदर दोस्तों जब इंटरनेट कनेक्टिविटी आ जाती है उसके बाद आप इंटरनेट का स्पीड चेक कर सकते हैं। एंड जो मैंने अपने फोन पे चेक किया था दोस्तों, आप यहां पर से देख सकते हैं लगभग 30 एमबीपीएस के आसपास का स्पीड निकल के आता है, क्योंकि यही प्लान से मैंने रिचार्ज कराया है। इसके ऊपर के भी प्लान है, बट मुझे टेस्ट करना था आपको दिखाने के लिए, तो मैंने 30 एमबीपीएस का ही प्लान सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर से दोस्तों ये जो 4K setup box दिया जाता है, इसका भी आपको इंस्टॉलेशन प्रोसेस में बता देता हूं। तो इस सेटअप बॉक्स को पहले तो पावर इनपुट दिया जाता है और एचडीएमआई जो पॉइंट है उससे आपके टीवी पे कनेक्ट कर देंगे, एंड then फिर वाईफाई के साथ इसको कनेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर से पूरा सेटअप प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, जो कि 1-2 मिनट के अंदर आपका सेटअप कंप्लीट हो जाता है। कुछ अपडेट ये सब आएगा तो वो देख लेना, एंड then फिर आपका होम स्क्रीन निकल के आ जाएगा। और इसी होम स्क्रीन के अंदर दोस्तों आपको अलग अलग एप्लीकेशंस देखने को मिलते हैं, जो कि आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। एंड जियो टीवी प्लस का जो ऑप्शन मिलता है उसके अंदर जा करके दोस्तों आप Live TV चैनल्स भी देख सकते हैं। और यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि जो मैंने कनेक्शन लगवाया है वो 599 का है, तो यहां पर से अलग अलग जो ओटीटीज हैं वो आप यहां पर से देख सकते हैं। ये सारे हमें देखने को मिलते हैं, तो इनके थ्रू जो भी चैनल्स होंगे लिंक वो सारे यहां पर से आपको लाइव देखने को मिल जाते हैं। इनफैक्ट आप डिज्नी प्लस हॉटस्टार भी देख सकते हैं, उसके थ्रू आप वर्ल्ड कप को भी आप आराम से देख सकते हैं। एंड हाँ, मैं अपने फोन में भी इसको चेक कर पाता हूं, क्योंकि सेम फोन नंबर को हम जब यहां पर लिंक करते हैं तो ये आपके फोन में भी फ्री ऑफ cost चलेगा। तो ये चीज मुझे काफी अच्छा लगता है। बट ये सारे जो आपको ओटीटीज मिल रहे हैं इसके थ्रू आप लाइव टीवीज एंड साथ ही साथ इंटरनेट के थ्रू आप वर्ल्ड कप भी देख सकते हैं। एंड ये सब चीज आपका जो राउटर है उसी के इंटरनेट के थ्रू आपका चलेगा। अब यहाँ पर से तुरंत से आपके दिमाग में आ रहा होगा क्वेश्चन कि भाई ये थर्टी एमबीपीएस के प्लान में कितने डिवाइसेस को हम कनेक्ट कर सकते हैं, तो आप चार पांच डिवाइसेस को आराम से यूज कर सकते हैं। अब देखो, अगर किसी में आप फोर के कंज्यूम कर रहे हो तो ऑब्वियसली थोड़े और डिवाइसेस में बफरिंग हो सकता है। तो अगर आप चार पांच डिवाइसेस को यूज कर रहे हो तो फोर एटी पी में आपका वीडियोस चल जाता है। अगर आप टीवी पे आराम से एक वीडियो देख रहे हो बड़े स्क्रीन के अंदर तो वहां पर ज्यादा डेटा कंज्यूम हो रहा है अगर फोर के पे अगर आप देखना चाहते हैं तो, और उसके बाद फिर आपका ना एक दो स्मार्टफोन चलेगा। तो वो मल्टीपल कॉम्बिनेशन है, वो अकॉर्डिंगली आपको देखना होगा। तो अभी तक मैंने आपको बहुत सारी जानकारी दिया है। अब चलो Plans के बारे में बात करते हैं, कौन कौन से ओटीटी और कितना एमबीपीएस आपको मिलेगा।
लेकिन अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लग रहा है प्लीज लाइक कर देना। अब चलो स्क्रीन पे चलते हैं। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जियो का नॉर्मल Airfiber के अंदर तीन प्लान है, जिसमें 599 का आपका मेन प्लान स्टार्ट होता है बेसिक वाला, 30 एमबीपीएस का स्पीड आपको मिलेगा, जहां पर से आपको ओटीटी ऐप्स भी मिलते हैं like Jio cinema, Disney plus Hotstar, Zee five और बाकी चैनल्स भी आप देख सकते हैं। और यहां पर से दोस्तों ये 6 महीने और 12 महीने के प्लान के साथ मिलेगा। इसके ऊपर अगर आप जाना चाहते हैं 100 एमबीपीएस के साथ तो 899 का ऑप्शन आपको मिलता है। और सेम 100 एमबीपीएस का प्लान, लेकिन अगर आपको ज्यादा ओटीटीज चाहिए तो आपको ग्यारह सौ निन्यानवे रुपया देना पड़ता है। जहां पर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो अमेजॉन प्राइम का भी आपको यहां पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और ये मुझे लगता है कि अगर आपको लेट सपोज अमेजॉन प्राइम ये सब देखना होता है तो फिर आप आराम से इसको यूज कर सकते हैं। एंड जितने भी Plans मैं आपको बता रहा हूं ना, सब में आपका 18% जीएसटी अलग से लगेगा। एंड ये 6 महीने एंड 12 महीने के बंडल के साथ आता है, तो ये चीज का ध्यान रखना। लेकिन एक बार जब ये 6 महीना हो जाएगा उसके बाद तो फिर आप नॉर्मली रिचार्ज करा ही सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहां पर से जियो का Airfiber मैक्स प्लान भी आता है, जहां पर से आप देख सकते हैं 300 एमबीपीएस के लिए आपको 1499 देना पड़ता है। एंड जो भी ओटीटीज है वो यहां पर से आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके ऊपर दोस्तों 500 एमबीपीएस का भी प्लान आता है, जहां पर से चौबीस सौ निन्यानवे रुपये आपको देना पड़ता है। एंड इसके ऊपर भी जो जो आपको ओटीटीज मिल रहे हैं वो यहां पर से आप देख सकते हैं। एंड फाइनली दोस्तों वन जीबीपीएस का भी प्लान आता है, जो कि 3999 रुपीज में आपको मिलता है। एंड यहां पर से जो जो ओटीटीज है दोस्तों वो यहां पर से आप क्लियरली देख सकते हैं। वैसे ये जो Jio AirFiber है दोस्तों, इसको मैंने 10 दिन प्लस टेस्टिंग भी किया है। तो यहां पर ना मैं चेक कर पा रहा था कि मेरे मेल आईडी पे एक बिल जनरेट होकर के आया है, जिसके बारे में मैं जानकारी देना चाहूंगा। तो मेरा billing cycle first of each month है और यहां पर से दोस्तों कुछ डिटेल्स है, लाइक अनलिमिटेड डेटा मुझे देखने को मिलता है, लेकिन ये कैप्ड है, तो ये चीज देख लेना दोस्तों। एंड 30 एमबीपीएस का हाई स्पीड इंटरनेट मिलता है, वॉइस मुझे अनलिमिटेड देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ आईएसडी कॉल के डिटेल्स आप देख सकते हैं। जो बंडल ओटीटी मुझे देखने को मिले हैं वो भी यहां पर से आप चेक कर सकते हैं। तो अभी जस्ट मैंने जो आपको बिल दिखाया उसको देख करके आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये जो Jio AirFiber आपको मिलता है ये एक पोस्ट पेड कनेक्शन के साथ आता है, ये प्रीपेड कनेक्शन के साथ फिलहाल नहीं अवेलेबल है। एंड 6 मंथ या 12 मंथ का ही आपको यहाँ पर प्लान देखने को मिलेगा। एक चीज अच्छा है कि 6 महीने के साथ अगर आप प्लान से रिचार्ज कराओगे तो 1000 का तो आपको इंस्टॉलेशन लगेगा, बट यही चीज अगर आप 12 महीने के साथ जाना चाहते हो तो 1000 का इंस्टॉलेशन जो चार्ज होता है वो वेव आउट हो जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों एक चीज और, लेट सपोज अगर आप ये सारे डिटेल्स जो मैंने आपको बताया इसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप माई जियो एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं एंड उसके अंदर दोस्तों आप लिंक कर सकते हैं अपने डिवाइस को और उसके बाद वहां पर सारे डिटेल्स आपके निकल के आ जाते हैं, कौन सा प्लान आपका चल रहा है, कितना बिल जनरेट होकर के आया, कितना क्रेडिट लिमिट आपका बचा है, कौन कौन से आपके ओटीटी ऐप्स आपको मिल जाते हैं, वो सब कुछ यहाँ पर से आप चेक कर पाओगे, या फिर आप इनके वेबसाइट पे भी जाकर के ये सब चीज चेक कर सकते हैं। हालांकि एक छोटा सा डिस्क्लेमर देना चाहूंगा, हालांकि ये चीज मुझे स्टार्ट में बोलना चाहिए, ये वीडियो बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं है, जो भी डिटेल्स है वो मैं आपको अपनी तरफ से एक्सप्लेन कर रहा हूं। और अगर आपको अभी तक ये वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज लाइक कर देना। तो अभी तक दोस्तों मैंने आपको बहुत सारी जानकारी दी है। अब चलो कुछ कॉमन क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो JioFiber जो कि ऑलरेडी आप में से काफी लोग जानते होंगे, ये और Jio AirFiber में क्या बेसिक डिफरेंस है। तो देखो, कहने के लिए ये Jio AirFiber है, बट कहीं ना कहीं आपके घर के ऊपर एक आउटडोर यूनिट लगाया जाता है और वहां से केबल आता है। तो ये एक तरीके से जो डीटीएच काइंड ऑफ होता है ना, बाहर छतरी लगा देते हैं और घर पे ला करके उसको टीवी से कनेक्ट करते हैं, काइंड ऑफ सिमिलर है। बट एक चीज़ है कि हाँ, बहुत सारे जगह पर ऐसे होते हैं ना कि वो जो आपका फाइबर ऑप्टिकल है वो नहीं आया है, दो किलोमीटर दूर है बट आपके घर पे नहीं आया है और आपका एरिया में फाइव जी ये सब पकड़ता है, तो उस केस में ना jio airfiber ज़्यादा सेंस बनता है। नेक्स्ट कई केसेस में ऐसा भी होता है ना कि वायर ये सब टूटने के चांसेस रहते हैं, तो वो सब चीज़ का झंझट यहाँ पर तो फिलहाल नहीं है। और यहाँ पर भी आपको वही सारे स्पीड, वही सारे Plans मिलते हैं जो कि जियो के फाइबर कनेक्शन में मिल जाता है। बट एक चीज़ है कि जो जियो का फाइबर है उसके अंदर अभी फिलहाल हम पीएनटी कनेक्ट कर सकते हैं, बट jio airfiber के साथ यहाँ पर पीएनटी कनेक्शन करने के लिए कोई भी पॉइंट नहीं दिया गया है। बाकी यहाँ पर से दोस्तों प्लान ये सब में कोई ज्यादा डिफरेंसेस नहीं है। बात आएगी कि कौन सा लगवाना चाहिए, तो आपको ये देखना है कि आपके एरिया में JioFiber है या jio AirFiber है। अगर लेट सपोज दोनों है तो उस केस में फिर आप अच्छे से डिसीजन ले सकते हैं, क्योंकि काइंड ऑफ सिमिलर प्राइसिंग में आता है। हालांकि इसमें फिलहाल के लिए कोई भी इंस्टॉलेशन cost ये सब नहीं देना होता है, लेकिन जियो का जो आपको Airfiber मिलता है छह महीने के प्लान के साथ अगर आप जाओगे तो एक हज़ार का आपको इंस्टॉलेशन चार्ज देना पड़ता है। बट वही है कि बारह महीने के साथ अगर आप जाओगे तो कोई भी इंस्टॉलेशन चार्ज नहीं दिया जाएगा। तो ये सब चीज़ है दोस्तों, कुछ प्रोज हैं कुछ कॉन्स है, बट कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि हाँ jio AirFiber भी एक अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आपके घर में अगर लेट सपोज फाइबर ऑप्टिकल नहीं आया है, उस केस में अगर jio AirFiber की कनेक्टिविटी है तो आप लगा सकते हैं, क्योंकि ऐसा हुआ है, मैंने मेट्रो सिटी पे रह करके दो चार बिल्डिंग छोड़ करके भाई वहां पर फाइबर ऑप्टिकल का कनेक्शन था, बट मैं नहीं लगवा पा रहा था क्योंकि मेरे बिल्डिंग में ये चीज़ नहीं था। तो वो सारी समस्या होते हैं कई सारे जगहों पे, तो उस केस में फिर आप ऑप्टिकल के अलावा चाहो तो Airfiber को भी लगवा सकते हैं। बाकी ये जो 4K setup box आपको दिया जाता है दोनों ही केस में मिल जाता है, तो कोई भी आप लोगे तो ऐसा सच कोई डिफरेंसेस नहीं आएगा। आप वर्ल्ड कप हो गया या जो live TV चैनल्स होते हैं वो सब चीज़ तो ऐसे भी कंज्यूम कर ही सकते हो। और इंटरनेट की जो कनेक्टिविटी है उसका स्टेबिलिटी कितना है तो मैंने चेक किया, देखो यार jio AirFiber और JioFiber दोनों को मैंने यूज़ किया है, तो एज सच मैं ये नहीं बोलूंगा कि भाई दोनों में से कोई एक पर्टिकुलर बेस्ट है, दोनों अपने जगह पे अच्छे हैं। एंड हाँ, यहाँ पर से जो jio AirFiber है उसकी भी कनेक्टिविटी काफ़ी रिलायबल है। मैं थर्टी एमबीपीएस का प्लान यूज़ कर रहा हूँ, तो अकॉर्डिंगली मैं चेक कर रहा था भाई स्पीड ये सब अच्छा आता है। हालांकि ये जो मेरा जियो का आपका फाइबर ऑप्टिकल वाला कनेक्शन है ना, उसमें वो वन फिफ्टी एमबीपीएस वाला प्लान यूज करता हूँ। अब यहाँ पर से ना अगर आप इसे हम एयरटेल ये सबसे कंपेयर करते हैं तो ऑब्वियसली उनके प्राइसिंग एकदम डिफरेंट है, उनके जो सपोर्ट सर्विसेज है वो एकदम डिफरेंट है एज कंपेयर टू this. तो ऐसा नहीं है कि ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो था जियो की तरफ से, जो भी एक्सपीरियंस है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, वो मेरा ऑनेस्ट एक्सपीरियंस है दोस्तों, एंड I hope आप इस चीज़ को अप्रिशिएट करोगे। इसके अलावा जो बेसिक क्वेश्चन है कि लेट सपोज अगर आपके पास जियो का ऑलरेडी जो फाइबर ऑप्टिकल वाला कनेक्शन है वो है, तो क्या आप jio AirFiber लगवा सकते हो या फिर नहीं? तो हाँ जी लगवा सकते हो, मैंने ऑलरेडी लगवाया, आपको दिखाया है। कोई एक कनेक्शन भी आप ले सकते हैं। और अगर आपको लगता है नहीं भाई हमारे पास जो ऑलरेडी फाइव जी है जो मेट्रो सिटीज़ ये सब में और भी बहुत जगहों पे 5G आ चुका है, तो उसमें तो ऑलरेडी अभी फ्री ऑफ cost आपको मिल रहा है इंटरनेट, तो उसका भी यूज़ कर सकते हो। तो घुमा फिरा करके देखा जाए, मैंने इस प्रोडक्ट को यूज़ किया, चेक किया, 10 दिन प्लस मैंने यूज़ कर लिया, उसके हिसाब से मैं इतना बोलूँगा कि ये भी एक अच्छा प्रोडक्ट है। ऑल्दो हाँ, यहाँ पर नाम जो jio AirFiber रखा गया है वो थोड़ा सा मुझे ट्रिकी लगता है भाई, कहीं ना कहीं ये केबल के थ्रू ही चल रहा है तो वो चीज़ थोड़ा है। लेकिन हाँ, यहाँ पर ये चीज़ अच्छा है कि बाहर कोई भी केबल ये सब लटकता नहीं रहेगा, लाइक पोल ये सब में होता है ना, तो टूटने के चांसेस ये सब चीज़ तो यहाँ पर नहीं होंगे। एंड मेरा जो एक्सपीरियंस है दोस्तों, उससे मैं ये कह सकता हूँ कि इस वाले राउटर का थोड़ा सा मुझे लगा कि हाँ जो रेंज है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। एंड सिंस इसमें वाईफाई 6 का भी सपोर्ट आता है, तो मेरे फोन के अंदर वाईफाई 6 है, तो अगेन जो कवरेज है एंड जो स्पीड की क्वालिटी है वो डेफिनेटली अच्छी मिल जाएगी। लेकिन हाँ, मैं थर्टी एमबीपीएस का ही यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप हायर प्लान के साथ जाओगे तो ऑब्वियसली उस चीज़ को चेक करके आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स पे जरूर बताना। तो मैंने अपने तरफ से पूरी टेस्टिंग करके आपको एक एक चीज बता दिया है jio AirFiber के रिलेटेड, प्लान, रिचार्ज, ऑफर, किस तरीके से इंस्टॉलेशन होता है और भी सारी तमाम जानकारी। बट लेट सपोज अगर आपके मन में अभी भी डाउट है, कमेंट जरूर करो यार, बिंदास करना। और हाँ, मैं आपको ना लिंक दे दे रहा हूँ सारे यूजफुल, जो कि आप जाकर के देख सकते हैं। साथ ही साथ जो Live TV चैनल्स ये सब होते हैं ना, उनके भी लिस्ट मैं कोशिश करूंगा कि प्रिपेयर करके आपको अलग से दे दूं, तो लिंक देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सब कुछ मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। लाइक टारगेट 5000 था भाई, प्लीज क्रॉस कर देना, कमेंट करके जाना। एंड चैनल पे नए होंगे, स्मार्टफोन रिलेटेड वीडियोस अच्छे लगते हैं, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.